संकल्प का एक ही विकल्प, जिद जीत की। हेलो my dear students, कैसे आप सभी लोग? मैं Laljeet Yadav आप सभी का Kirtiman Academy यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट, मैं UP triple S C PET special की क्लास में आज फिर से ग्राफ के पार्ट फाइव पाँचवें भाग के साथ उपस्थित हूं। और अब तक आप सभी ने टेबल यानी सारणी या तालिका के सारी क्लास मैं करा चुका हूं, उसको देख लिया होगा। साथ ही साथ ग्राफ पर भी चार चार क्लासेस जा चुकी होंगी, आप उन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि इस बार आपको याद है ना, पेट पास नहीं टॉप करना है। तो चलिए आज देखते हैं आज का पहला कौन सा ग्राफ पर आधारित क्वेश्चन है। सभी लोग तैयार कीजिए, बोलिए तैयार है भाई सारे लोग? वेरी गुड। तो फटाक से वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट और पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों तक शेयर कीजिए जो पेट की तैयारी में लगे हैं। सबसे पहले आज की जो ग्राफ दी गई है उसमें लिखा नीचे दिए गए स्तंभ आलेख में पांच दुकानें हैं, A B C D E, बेची गई सात रंगीन गेंदों को दिखाया गया। अब इसी के बेस पर हमें उत्तर देना है। सारी गेंदों का नाम यहाँ पे आपको लिख के दिया गया है, नीली, काली, लाल, बैगनी, सफ़ेद, नारंगी और पीली। इन सारी चीज़ों को यहाँ पे ग्राफ के अंदर बनाया गया। सबसे पहला क्वेश्चन हम ये पढ़ेंगे आपके लिए। क्वेश्चन नंबर वन कहता लाल गेंदों के कुल प्रतिशत नारंगी गेंदों के कुल प्रतिशत के बीच का जो रेशियो है, अनुपात है, वो क्या है। और आपको पता है इसमें जितना भी डेटा दिया गया सारा किसमें, परसेंट यानी प्रतिशत में ही है। अब अगर मैं बात करता हूं इस क्वेश्चन के लिए, तो अगर इनके प्रश्न के बारे में बात करें तो देखिए भाई, अब लाल गेंद का मतलब तो लाल गेंद आपका ये तीसरा वाला, थर्ड वाला है। अब दूसरी चीज़ कौन सी गेंद इन्होंने रखी है, नारंगी। तो नारंगी वाला ये इस तरीके से जो शो किया गया। अगर इन दोनों बातों के बेस पर हमने देखिए लाल वाला ये डायग्राम आपको दिख रहा है, ये वाला हिस्सा इस तरीके वाला हिस्सा जहाँ कहीं भी बना है, इसी प्रकार से नारंगी वाला ये वाला हिस्सा आपको दिख रहा है, तो जहाँ भी बना ये आपका होगा। अगर इस सारे डेटा को हम जोड़ दिया जाए, जोड़ेंगे हम लोग, तो सबसे पहले लाल वाले में देखो कितना दिख रहा है, चालीस हमारे पास आ गया। फिर ऐसे देखिए बीस है, आप डायग्राम ग्राफ को देखते रहे, पैंतालीस हो गया। अनुपात बताना है, बीच में अनुपात का निशान आप लगा दीजिए। और नारंगी का जहां तक प्रश्न है तो हमें तीस दिख रहा है भाई, अगला कितना है पच्चीस, फिर हमारे पास पैंतीस होगा, फिर ये पैंतालीस होगा। अगर हम सब इसे टोटल जोड़ देंगे तो आपको मिला एक सौ पाँच आ गया लाल वालों का, एक सौ पैंतीस नारंगी का, पंद्रह से काट दीजिए तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह नावा एक सौ पैंतीस, सेवन इस टू नाइन, ऐसा विकल्प सी है, यही आपका आंसर होगा। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे। ये रहा एक और शानदार सवाल। क्वेश्चन नंबर इसमें कहता है सेकंड में, रंगीन गेंदों का कुल प्रतिशत पीली गेंदों के कुल प्रतिशत का कितना भाग है। बस सौ से गुणा नहीं करना, डायरेक्ट हमारा भाग आंसर आ जाएगा। अब आप सभी लोग यहाँ से ध्यान दें तो कुल भाग यानी कह दो क्वेश्चन मार्क बराबर, भाई आप बताओ कि रंगीन गेंद और पीली गेंदों का कुल प्रतिशत कह रहे हैं। टोटल अगर हम नंबर्स को जोड़ देंगे सारा का सारा तो ये हमारे पास टोटल कैलकुलेशन में कितने आएंगे 500। तो ऊपर वाला आप कर दो 20 प्लस 5 प्लस ले लीजिए 15 और प्लस में 30 करिए, बटे में टोटल डेटा कितना होगा 500, क्योंकि कुल के सापेक्ष बताना है। तो जोड़िए आया 70, 70 बटे में 500, जीरो जीरो कैंसिल, यानी ये सात बटे पचास भाग, और ऐसा विकल्प डी है, ये रहा आपका करेक्ट आंसर। चलिए भाई सबको समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं। बाकी आपको पता है कि मैथ्स की क्लास भी अलग से जा रही है, सारा उसे कंप्लीट करते रहे पेट वालों। अब देखिए ये रहा आज के लिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर इस नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दुकान ए में बैगनी और पीली गेंदों के प्रतिशत के बीच में रेशियो, तो टेंशन लेने की जरूरत क्या, दुकान ए में कितना आपको दिख रहा है 35 और पीली गेंदों का 20 दिख रहा है, काट दीजिए पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच चौक बीस, सेवन इस टू फोर, ऐसा पहला विकल्प, ये रहा आपका आंसर। चलिए भाई हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, फटाफट सब लोग करते जाइए। चौथे सवाल में कहते हो कि बैगनी गेंदों के प्रतिशत की कुल संख्या पीली गेंदों के प्रतिशत की कुल संख्या के बीच में कितने का अंतर है। आप अगर ध्यान दें तो पहला जो बैगनी गेंदों के बारे में है तो आपके पास जो डेटा है वो 35 है और इसमें प्लस 15 कर दीजिए यानी 50 हो गया। माइनस अगर हम पीली गेंदों के बारे में बात करते हैं तो 10 और प्लस में 25 हो गया, 35 हो जाएगा। तो 50 में से 35 घटा दीजिए 15 आ जाएगा, यानी विकल्प ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सारे लोग देखिए भाई। अगर मैं इस क्वेश्चन के बारे में बात करता हूं, वे दुकानें कौन सी हैं जिनमें सफ़ेद गेंदों के प्रतिशत एक समान हैं। अब ये तो ग्राफ को देख करके ही आपको पता चल गया कि दुकान जो बी और सी है इनमें सफ़ेद गेंद की बात की गई है, तो सफ़ेद गेंद ये है। एक समान डेटा के बारे में आप देखिए बी और सी के लिए, तो निश्चित तौर पे ऐसा उत्तर विकल्प बी और सी होगा। चलिए भाई हम देखेंगे आज का अपना नेक्स्ट ग्राफ हमारे पास क्या है, और ये रहा एक शानदार ग्राफ। आप सभी इसे देख करके एक एक क्वेश्चन के आंसर के लिए तैयार हो जाइए। मेरे भाई पहला प्रश्न ये है कि नीचे दिए गए प्रविभाजित दंड आरेख में तीन वर्षों में हाई स्कूल के छात्रों को दिखाया गया। अब इसी के बेस पर मुझे प्रश्न का आंसर देना है। जो फेल बच्चे उनको इस तरीके से दिखाया गया, तृतीय वाले में ये हैं सेकेंड डिवीजन और फर्स्ट डिवीजन, ये संकेत हो गया, हिंट हो गया।
अब अगर मैं अपने इस क्वेश्चन को देखता हूं और पहला सवाल अगर मैं देखूं तो ये कहा गया वर्ष 2008 में, 2008 पहला वाला है, प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत कितना है। तो 2008 के अगर कुल छात्रों को देखोगे तो 2008 ये डेटा कहाँ पर जाता, 170, 170 पे पहुंचेगा। अब इसमें प्रथम वर्ष में अगर उत्तीर्ण छात्र की बात करें तो उत्तीर्ण छात्रों के बारे में आप ध्यान दीजिए तो टोटल ये कितने आपको देखेंगे उत्तीर्ण प्रथम, तो प्रथम श्रेणी, प्रथम श्रेणी पहला वाला है, पहला वाला ये है कितने पे गया, 20 पे गया, तो यानी 20 पर ही डेटा चला गया। अब अगर प्रतिशत बताना है तो कहना क्वेश्चन मार्क बराबर यक्स को वाई के प्रतिशत के रूप में दिखाना है तो 20 बटे में 170 गुणे में आप 100 कर दो, 0 0 कैंसिल कर दीजिए, यानी 200 आ गया। और इस 200 को आप 17 से डिवाइड करो तो सबको पता है कि 17 ग्यारह ही हम, यानी 11 सही तेरह बटे सत्रह प्रतिशत, और ऐसा विकल्प डी है आपका रहा करेक्ट आंसर। चलिए भाई फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और आप सभी लोग जरा अगले सवाल को ध्यान से पढ़िए और समझिए मेरे साथ। वर्ष 2008 में उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत कितना है? तो अगर वर्ष 2000 छात्र में उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत पूछेंगे, अब वो चाहे फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी डिवीज़न है उन सारे लोगों की बात की गई, तो आप देखिए डेटा 140 पर आके रुकता है, तो ये 140 हो जाएंगे। टोटल कितना था 170 है, तो आपको सीधे कर देना है कि 140 अपान में 170 इंटू हंड्रेड कीजिए, जीरो जीरो कैंसिल करिए, यानी आपका आ जाएगा 1400, यानी 1400, 1400 बटे में 17 करिए, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, आठ से शुरू होगा एक ही विकल्प हमारा, तो यहाँ से डायरेक्ट आंसर आ गया बयासी सही छः बटे सत्रह प्रतिशत आपका आंसर है। अब मैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करता हूँ। तो कहते हैं उत्तीर्ण छात्रों की संख्या के अनुसार विद्यालय में सर्वोत्तम परिणाम किस वर्ष में रहे, ये हमें बताना है। अभी हम लोगों ने 2008, तो 2008 अभी तुरंत ही हमने पिछले क्वेश्चन में सॉल्व किया है, जहां का रिजल्ट आया था बयासी सही छः बटे सत्रह, तो छः बटे ग्यारह था, तो बयासी सही छः बटे ग्यारह आपके पास हो गया, यानी ये 2008 में। 2009 का डेटा देखो तो 2009 ये आपके पास है। अगर हम कुल की बात करेंगे तो यहाँ से 140 और ये कितना है 190, तो 140 बटे में 190 गुणे 100 करिए, कैलकुलेट करिएगा 73.7 के आसपास आ गया। बोलो भाई आ गया, ओके। 2010 की बात कर लेनी चाहिए तो 2010 में ये देखो पास होने वाले कितने हैं, 150 के आसपास ही, तो आपका हो जाएगा 150 बटे में 200 गुणे में 100, जीरो जीरो कैंसिल, अपने आप कितना हो गया, 75% हो गया। अब अगर ये कह रहे हैं सबसे बेहतर परफॉर्मेंस किसका रहा है, तो इस कंडीशन में सवाल को हमें ध्यान से देखना होगा कि इनका कहना उत्तीर्ण छात्रों की हाई स्कूल में सर्वोत्तम परिणाम किस वर्ष का रहा। तो आपको एक ही बात कहनी पड़ेगी कि सर्वोत्तम परिणाम को अगर मैं देखता हूं तो 2008 में भाई बयासी पॉइंट समथिंग है, 2009 की बात करता हूं तो 73 पॉइंट समथिंग आया, 2010 की बात जब मैंने किया तो यहाँ 75%। अगले ऑप्शन कहते हैं उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत तीनों वर्षों में एक समान था, ऐसा बिल्कुल नहीं है, तो नो डाउट हमारा करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में देखा जाए। नेक्स्ट हमारे पास ये है कि वर्ष 2008 में, 8 ये है, तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण छात्रों की संख्या कितनी थी। अब हमें ये बताओ 2008 में तृतीय श्रेणी की बात कर रहे हो, 2008 में अगर पास होने वाले छात्रों की संख्या देखें तो 140, 140 पर है डेटा बच्चों ये। और इसमें अगर मैं किसकी बात करता हूँ, उत्तीर्ण छात्रों की, अगर उत्तीर्ण छात्रों के संदर्भ में बात करें तो टोटल आपको यहाँ पे कितना दिख रहा है, तृतीय श्रेणी वाला, तो तृतीय श्रेणी के ठीक पहले ये है 80 का डेटा दिखेगा आपको। तो आपको 140 में से 80 को माइनस कर देना है, 60 आपका आंसर आएगा, विकल्प बी करेक्ट आंसर है। चलिए भाई हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करेंगे और एक और प्यारे से प्रश्न के बारे में तुरंत के तुरंत चर्चा हो जानी चाहिए। वर्ष 2010 में द्वितीय श्रेणी में पास होने वाले छात्रों का प्रतिशत, वर्ष 2010 में द्वितीय श्रेणी में छात्रों का जो प्रतिशत वो कितना है, 60 का है। टोटल कितने हैं, 200 गुणे में 100 कर दीजिए, जीरो जीरो कैंसिल होगा, कितना आएगा, 30% आएगा और ये रहा आपका करेक्ट आंसर। प्रिय विद्यार्थियों, आज के ग्राफ में हमने आपको फास्ट इसलिए किया है कि आप फटाफट अब कैलकुलेशन की तरफ बढ़ें। बहुत सारी क्लासेस हम लोगों ने कर ली है। और हाँ, एक बात और बताना चाहेंगे कि आपको ये क्लास कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना आप सभी लोगों को। और साथ ही साथ अपनी PET Special के हिंदी और रीजनिंग की क्लास के लिए हिंदी की लगभग सारी की सारी क्लास पूरी है, वहाँ पर पूजा मैम ने सारी चीज़ें आपको करवा रखी। तो हिंदी की प्लेलिस्ट में आप जा करके वन बाय वन टॉपिक को आप पढ़िए, देखिए। अगर और कुछ आपको मैटर चाहिए तो हिंदी वाले जो भी वीडियोज हैं उनके नीचे आप कमेंट कीजिए कि आपको इस टॉपिक पे और मैटर चाहिए या कुछ और चाहिए, तो आप बताइए, वो चीज़ें हम आपको तुरंत उपलब्ध करवा देंगे। साथ ही साथ हिंदी का मॉडल पेपर अब शुरू होगा, अब आप सब उसके लिए तैयार रहिए। इसके अलावा रीजनिंग का वन बाय वन टॉपिक जितना भी पेट में दिया गया वो सारी क्लासेज आपके रीजनिंग वाले चैनल यानी Kirtiman Academy ऑफिशियल पर सारी चीज़ें जा रही हैं। अगर आप वहाँ जुड़े हैं तो नोटिफिकेशन बेल को जो ऑल वाला सेक्शन है उसको आप ऑन कर दें, जिससे सारी सूचना आपको मिले। और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। गणित के लिए Kirtiman Academy से जुड़े रहिए। धन्यवाद, हम आपसे मिलते हैं अगली क्लास में।